असलाम अलेकुम YouTube फैंबली इस इस इंजिनियर इंतियाज और वाचिन यूट्यूब चैनल इएक्सपर्ट सुलुशन एक और वीडियो के साथ मैं आप लोग की खित्मत में हाजिर हूँ उमीद करता हूँ कि आप सब लोग खेर खेरियस से होंगे एक और वीडियो के साथ अधिन्य के विये का एक्सपर्ट सीरीस का इन दोनों की थनाम कशन को और और इसके इलावा होँ के प्राइस औप 시ंदिए क्लिए कौन सा हो सक आप और और को शुरू करने से पहले जो भी नहीं होंसे वीवर्सं ethic एंग के चैनल को सब्स्क्राइब कर दीजिएगा बेल आइकन को प्रेस कर दीजेगा ताकर इस तरह की और इंफर्मेटिव वीडियो में आप लोग के लिए बनाता रहा हूं वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आडियो क्वालिटी पे काइनली थोड़ा सा कंप्रोमाइस कर लीजेगा तो सबसे पहले यह है कि यह है इंवरेक्स की विरॉन सीरिस 2.5 किलोवाट और यह है एक्जियोन सीरिस 3000 वाट्स में है तीन के विये का है यह सोलर इंवर्टर बिल्ड क्वालिटी की बात की जब दोनों के बिल्ड क्वालिटी ऐस सेम लग रही है आप लोग देख सकते हैं अब बात कर लेते हैं जो बेन इसका जो डिस्प्लेय है इसमें आप लोग को 4.3 इंचिस की लार्ज LCD टैस्ट सक्रीन द बात कर ली जाए तो फ्रोनस में भी LCD में इंप्रूफ किया गिया है आप लोगों को तमाम तर पैरामीटर इसमें नदर आ रहे होंगे इसके टच बटन इस तरह के है मतलब इसमें एक चोटी से LCD है और इसमें एक वाइड LCD है जो तमाम तर पैरामीटर तो रोपे equally शो हो रह देखने को मिलती है साइट पे डस्कीट है और यह इसका ऑन अफ बटन है और इसके लावा यह इसका जो चार्ट है पूरा जिसमें स्पैसिफिकेशन मेंशन है ऐसल सेम इसमें भी ऑन अफ बटन है यह जो है आप लोगों को साइट पे डस्कीट देखने को मिलती है और इसक साइड पर देख लेते हैं तो दूसरी साइड पर आप देख लें तो दूसरी साइड पर भी आप लोगों को communication ports यह देखने को मिलती है यह communication port है इसके इलावा इसमें जो है ना dust filter है इसका यह dust filter है और यह इसकी जो safety precautions कुछ लिखी है जिसकी यह है बाकि तमाम तर ऐसाइड सेम है बैक पर देख लें तो बैक पर भी सेम है अब बात कर लेते हैं इन दोनों की specifications हैं जो एक key features आप लोग कह सकते हैं specification में 2.5 kilowatt 3 kilowatt आप इसको कह सकते हैं इसकी solar capacity है इसकी आप 200 watt 2200 watts तक का solar capacity attach कर सकते हैं लेकर इसकी बात की जाए तो इसके साथ आप लोग 3000 watts तक की MPPT मतलब के range है 3000 watts तक के आप इसके साथ solar panel attach कर सकते हैं इसके साथ कितने कर सकते हैं 2200 3000 watts solar charge controller जो इसके साथ आप लोग को देखने को मिलता है वो है 80 ampere का 80 ampere का इसके साथ 55 ampere का है MPPT voltage range इसकी कम है इसकी MPPT voltage range 130 है solar generation भी इसकी ज्यादा है solar capacity भी इसकी ज्यादा है as compared to जो विरॉन का है 2.5 kilowatt आप बात आ जाती है कि इसके उपर आप 2500 watts तक का load चला सकते हैं इसके उपर 3000 watts तक का load चला सकते हैं 2500 watts तक के load में आप 1.5 ton का AC भी चला सकते हैं लेकिन 3000 watts तक के load में 1.5 ton का AC चला सकते हैं और बाकि तमाम तर जो चीज़ें जैसे के washing machine, iron, fridge और चेसे साथ पंके, lights, LED TV, each and everything आप इसके उपर run कर सकते हैं इसकी solar capacity भी कम है, इसकी solar capacity ज्यादा है, इसका जो charge controller है, इसका वो कम है, इसका charge controller की बात की जाए, तो इसका charge controller आप लोगों को ज्यादा देखने को मिलता है अब बात कर लेते हैं कि कौन सी चीज़ों में आप लोगो compromise करना, इसकी जो warranty है 5 साल है, इसकी warranty 7 plus 1, 1 year आप लोगों को sales and service मतलब के product की भी मिलती है, इसमें कोई भी part damage होता है, तो free of cost, इसमें 2 साल के मतलब, 2 साल में अगर आप लोगों का कोई product इसका damage होता है, तो free of cost, बा 1000 watts मतलब के maximum load, 2500 watts maximum load, दोनों का आप लोग देख सकते हैं कि बड़े panels, इसकी जो है, इसके साथ 16.8 input current है, और इसकी अगर बात की जाए, तो इसके उपर जो है ना वो है, जो maximum पे आप लोग 400-500 watts तक का load चला सकते हैं, और इसके उपर 400-500 watts तक के solar panel इसके उपर भी attach कर सकते है इसके उपर भी attach कर सकते हैं, बाकी सामने से अगर देखा जाए, तो सामने connections है, वो इसके भी आप देख सकते हैं, और इस solar inverter के देखा जाए, तो इसके भी आप देख सकते हैं, अब बात कर लेते हैं, इन दोनों की prices की, इसकी जो price है, अगर आप देखा जाए, तो इसकी जो सोलर इंवर्टर परचेज कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं जो फ्रोनस का है जो थ्री के विए इसकी जो ऑफिशल प्राइस है वो है कोई 43,000 रुपे करी लेकिन अगर आप मेरे सब्सक्राइबर्स हैं और मेरे राफ्रेंस से राफ्ता करते हैं तो आप लोग को स्पेशल डि सोलर चार्ज कंट्रूलर ज्यादा है और इसके इलावा बाकी है कि 1221 का मॉडल है यह भी 1221 का मॉडल है आप लोग खुद फैसला करें कि आप लोग को कि सोलर इंवर्टर की तरफ मूव करना चाहिए अगर मेरी सग्जेशन लेना चाहते हैं तो मेरे जो प्लस पॉइंट है वो इस सोलर इंवर्डर की तरफ होंगे उसकी वज़ा यह है कि इसके फीचर्स एस कंपेर तो विरॉन सीरीज 2.5 किलो वाट इसके फीचर्स ज्यादा हैं तो यह थी तमाम तर वीडियो आप बात आयती है कि यह सोलर इंवर्डर आप लोग कहां से परचेस कर सकते हैं यह सो को क Barnwood का यह मंगवा सकते हैं तो यह थी तमाम तर वीडियो वीडियो पसंद है चैनल को लाइक कर दीजेगा इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा साती बाल- आइकन